मित्रों, आज हम यहाँ समावेशी शिक्षा से संबंधित प्रश्नों को हल करने की कोशिश करेंगे। क्रमशः एक एक प्रश्न को आप देखते जाएँ और जिन्होंने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो के पहले जो रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है उसे प्रेस करें, जिससे कि आप सीधे इस चैनल से जुड़ जाएँ। देखते हैं एक एक प्रश्न। भारत में दिव्यांगता संबंधी प्रमुख मुद्दा है। भारत में दिव्यांगता संबंधी प्रमुख मुद्दा है, कैसा मुद्दा है? अवसंरचनात्मक मुद्दा है, भावनात्मक मुद्दा है, परिवेशीय समावेशन का मुद्दा है या इनमें से सभी? तो जो भारत में दिव्यांगता को किस प्रकार से देखा जाता है, तो भावनात्मक मुद्दा भी है, अवसंरचनात्मक भी है, परिवेशीय समावेशन का मुद्दा भी है। मतलब इसका सही आंसर जो है वो हो जाएगा आंसर डी। इसका डी आंसर जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखें, संविधान के किस अनुच्छेद में शिक्षा के मूल, शिक्षा को मूल अधिकार दिया गया है या फिर शिक्षा के मूल अधिकार दिए गए हैं? तो संविधान के किस अनुच्छेद में दिए गए हैं? इसका सही आंसर जो है यहाँ आपको बताना है। ऑप्शन में दिया हुआ है अनुच्छेद चौदह, बत्तीस, इक्कीस का या पैंतालीस। तो ये जो अधिकार दिए गए हैं शिक्षा के मूल अधिकार, ये संविधान इक्कीस में दिए गए हैं। ये इसका आंसर जो है इक्कीस, ये आंसर सही हो जाता है। अगला प्रश्न देखें, संविधान के किस अनुच्छेद में समावेशी शिक्षा का अधिकार उल्लेखित है? इस प्रकार के प्रश्न जो कि प्रतियोगी परीक्षाओं में अत्यधिक पूछे जाते हैं, क्योंकि ये टॉपिक ही समावेशी शिक्षा का है, तो इसी से संबंधित पूरे संविधान में किस प्रकार से समावेशी शिक्षा है या फिर किस किस प्रकार से समावेशित शिक्षा को देखा जाता है, अवधारणा क्या है, तो वैसे सारे प्रश्न आएंगे। देखें तो किस अनुच्छेद में समावेशी शिक्षा का अधिकार उल्लिखित है, ये आपको बताना है। संविधान छियालीस, संविधान पचास, इक्यावन या बावन। तो इसका जो सही आंसर है छियालीस, छियालीस आंसर इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखें, किस संविधान संशोधन द्वारा छः से बारह, ये प्रमुख क्वेश्चन है, छः से बारह वर्ष के सभी बालकों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था की गई है। किस संविधान संशोधन के अनुसार की गई है? तो ये छियासीवां संविधान संशोधन था, था। यहाँ क्रमशः ऑप्शन दिए हुए हैं जिसमें छियासीवां जो है ये संविधान संशोधन था, जिसके अंतर्गत जो कि छः से बारह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था की गई थी। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के शैक्षिक तथा सांस्कृतिक उन्नति के विशेष व्यवस्था है? मतलब जो अल्पसंख्यक वर्ग है उसके लिए शैक्षिक और सांस्कृतिक उन्नति की विशेष व्यवस्था है। जो अल्पसंख्यक वर्ग, वर्ग है भारत में, उसके लिए गवर्नमेंट विशेष छात्रवृत्ति आदि की व्यवस्था करती है और कोई यदि किसी प्रकार से कोई निर्माण होना है उसके लिए भी पैसा देती है। सांस्कृतिक उन्नति के लिए कोई कार्य कर रहे हैं तो प्रतिष्ठान आदि या कोई बड़ा प्रोजेक्ट है उनका, तो उसमें भी गवर्नमेंट विशेष सहयोग करती है। तो ये किस अनुच्छेद में बताया गया है? तो ऑप्शन दिए हुए हैं अनुच्छेद तीस, अनुच्छेद अट्ठाईस, अनुच्छेद बत्तीस या अनुच्छेद इक्कीस। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तीस। अगला प्रश्न देखें, अनुच्छेद इक्कीस के अंतर्गत, अनुच्छेद उनतीस के अंतर्गत किस अधिकार को शामिल किया गया है? किस अधिकार को जो कि अनुच्छेद उनतीस के अंतर्गत शामिल किया गया है? शैक्षिक समानता का अधिकार, समानता का अधिकार, स्वास्थ्य का अधिकार या इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर हो जाता है समान शैक्षिक अधिकार, क्योंकि शिक्षा से संबंधित बात चल रही है यहाँ पर। अगला प्रश्न देखें, किस अनुच्छेद के अंतर्गत कमजोर वर्गों, अनुसूचित जाति एवं जनजाति के शैक्षणिक तथा आर्थिक उन्नति की व्यवस्था की गई है? किस अनुच्छेद में इस प्रकार की व्यवस्था की गई है? आपको आंसर बताना है। अनुच्छेद छियालीस, अनुच्छेद पैंतालीस, अनुच्छेद तीस या अनुच्छेद बीस। किस अनुच्छेद में इस प्रकार की व्यवस्था की गई है? इसका सही आंसर जो हो जाता है वो आंसर छियालीस है। अनुच्छेद छियालीस में इस प्रकार की व्यवस्था जो है वो की गई है। अगला प्रश्न देखें, संविधान के किस अनुच्छेद में, ध्यान से देखें, संविधान के किस अनुच्छेद में शिक्षा की व्यवस्था की गई है? अर्थात किसी विशेष धार्मिक शिक्षा का निषेध है। मतलब शिक्षा की व्यवस्था तो की गई है, लेकिन उस व्यवस्था के साथ में जो कि धार्मिक, विशेष धार्मिक शिक्षा का निषेध है। आप विशेष धार्मिक शिक्षा नहीं दे सकते, केवल शिक्षा की व्यवस्था की गई है। तो ये जो इसका सही आंसर हो जाता है, आंसर सी इसका सही आंसर है, जो कि अनुच्छेद 28, अनुच्छेद 28 में सभी को शिक्षा का अधिकार है और गवर्नमेंट जो है शिक्षा की व्यवस्था करेगी, लेकिन उसमें विशेष धार्मिक शिक्षा नहीं होगी, वो केवल शिक्षण व्यवस्था रहेगी जो कि सभी के लिए एक जैसी शिक्षा होगी। अगला प्रश्न देखें, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार, ये ध्यान रखना है, 2005 के अनुसार कक्षा में शिक्षक की भूमिका होनी चाहिए। कक्षा में शिक्षक की क्या भूमिका होना चाहिए? एक उत्प्रेरक का काम करे, एक उत्प्रेरक के रूप में रहे, एक आदेशक के रूप में रहे, एक नेता के रूप में रहे, या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये तो गलत है, आदेश तो नहीं, एक नेता भी नहीं और इनमें से कोई नहीं। तो एक आंसर ये सही हो जाता है कि एक उत्प्रेरक के रूप में वो कार्य करे। अगला प्रश्न देखें, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के तहत किन परीक्षा सुधारों को सुझाया गया है? किन परीक्षा सुधारों को सुझाया सुझाया गया है? यहाँ प्रश्न दिए हुए हैं। खुली पुस्तक परीक्षा पहला, दूसरा सतत निरंतर एवं व्यापक मूल्यांकन, तीसरा सामूहिक कार्य मूल्यांकन या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर हो जाता है उपरोक्त सभी, इसका आंसर सही है। अगला प्रश्न देखें, समावेशी शिक्षा के अंतर्गत किस नीति, किस शिक्षा नीति का प्रतिपादन किया गया है? समावेशी शिक्षा के अंतर्गत किस शिक्षा नीति का प्रतिपादन किया गया है? तो इसका जो सही आंसर आपको बताना है। ये प्रश्न पहले भी कई बार पूछा जा चुका है कि समावेशी शिक्षा के अंतर्गत किस शिक्षा नीति का प्रतिपादन किया गया है? तो कौन सी शिक्षा नीति है? इसका सही आंसर जो होता है ये वाला, शिक्षा नीति 2006 जो कि है इसका प्रतिपादन किया गया था। अगला प्रश्न, दिव्यांगता संबंधी समस्याओं का विचार कीजिए। यहाँ पर नीचे दिया हुआ है दिव्यांगता संबंधी समस्याओं का जो कि विचार करना है। ऑप्शन दिया हुआ है परिवार में समायोजन, परिवार में समायोजन करना होता है, समाज में समायोजन, उसे समाज में समायोजन करना पड़ता है, स्कूल में समायोजन या उपरोक्त सभी। तो ये तीनों ही आंसर जो हैं सही हैं, तो उपरोक्त सभी इसका सही आंसर हो जाएगा। मित्रों आज यहाँ पर इतने ही प्रश्न, इसके अलावा जो अगला वीडियो रहेगा उसमें क्रमशः और आगे के इसी से संबंधित प्रश्न रहेंगे। आप लोग इतनी संख्या में अपने इस चैनल से जुड़ रहे हैं, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और जो लोग नए जुड़ने वाले हैं वो भी इस चैनल से जुड़ जाएं, क्योंकि जो भी इससे संबंधित जानकारियाँ रहेंगी वो आप सभी को पहुंचाने की कोशिश करेंगे। और आप लोग एक काम करते रहें, अधिक से अधिक इसके जो बहुविकल्पात्मक प्रश्न हैं इन्हें हल करें, क्योंकि जितना आप अभ्यास करेंगे उतने ज़्यादा ये क्वेश्चन आप हल कर पाएंगे, क्योंकि इसका पाठ्यक्रम बहुत विस्तृत है। जो पुस्तकों में दिया रहता है ये केवल सीमित पाठ्यक्रम है, एक प्रकार से ऊपरी वैसे ही उन्होंने छांट के दिया है और आप लोग उन्हीं पुस्तकों से नोट्स बनाते हैं तो और ज़्यादा वो शॉर्ट हो जाता है। तो आप जितने बहुविकल्पात्मक प्रश्न हल कर सकते हैं, एक टॉपिक के दो दो सौ, तीन तीन सौ, पाँच पाँच सौ क्वेश्चन हैं और कई मिल भी जाते हैं मार्केट में, उन्हें हल करने की कोशिश करें तो ये सारा जो टॉपिक है पूरा आपका सॉल्व हो जाएगा। नमस्कार।